नमस्कार साथ यो आज हम बात करेंगे फ्लाइट के बारे में अऊरपोर्ट के बारे मैं यह जो वाकेया मैं बताराओं दुबई से फ्लाइट आ रही थी अमरस्टर पंजाब के लिए फ्लाइट पहले से ही दो गंठे लेट थी जो रात को उतरना था लगबख सुबह के टाइम ये फ्लाइट पहुंची दो गंठे लेट लेट पहुंचने के बाद में पहले बाद तो कस्टमर बिचारे वहाँ परेशान होए होने के बाद भी वहाँ पहुंच गए पहुंचने के बाद में जो अपना लगेज बेल्ट है वहाँ पे जाते हैं तो लगबग 50 लोगों का समान मिशिंग था यानि समान गाइब था समान उनको नहीं मिला जी हाँ अब इस पे क्या पिर्तिक लिए आपकी होनी चीए क्योंकि आप लोग हर दिन किसी ने किसी देश में जाते रहते हैं या आते भी रहते हैं आपका दो साल से आ रहे हैं आपका मैनत की गाड़ी कमाई का समान और वो अचानक से आपको पता लगे गुम हो गया आपकी तो गराउंड स्टाप से संपरकरो 50 लोगों के उपर मातर 3 गराउंड स्टाप की एक कमी थी स्पाइस जेट की फ्लाइट थी स्टाप की कमी होने के बाज़ूद उनका कोई समाधान नहीं हुआ कई दुबई में चूट गया होगा इसमें के साथ सानide करना पड़ेगा कॉन सारी बना पड़ाइगा ऐiding इसमें अगर आपके साथ ऐसी कोई घटना हो जाती है तो सोड तरीके से आपको ध्यान वहां wait करें समान नहीं मिलता है तो वहां पर एक form आता है वो फोरम complete करें और वहां पर counter बने होते हैं वहां मिशिंग समान से समंदित में भी आप complaint कर सकते हैं ताकि आपका समान जैसे मिले आपके घर पहुंचाने की वह को से वह उनको पहुंचाना पड़ेगा आपको को अलग से कोई चार्ज उनके नहीं देने इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए इंडियन कपल था जो वी इतनाम से इंडिया पहुंचा था दिल्ली एरपोर्ट पे जी हां उनको कपल मतलब नहीं करोगे 45 पिस्टल जी हां 45 पिस्टल उनके पास निकली 45 पिस्टल आप देख सकते हैं तस्वीर के मादम से उनके ब्रामद की गई उनको चेक किया तो वो आलांगे पता नहीं लगा सके कि नकली हैं गसली हैं बाजार किमत उनकी 22 लाक रुपे बताए गई जी हां को दीती इंडिया में लाने के लिए अब इस मामले की जांच की जाएगी कि यह शाहिद मेरे साबसे पहला मामला मेरी नजर में देखने में आया है, सुनने में आया है कि विदेश से पिस्टल और लोग गोल्ड लेके आते हैं और भी समाल लेके आते हैं लेकिन पिस्टोल पिस्टल लोग विदेश से लेके आ रहे हैं इंडिया में और उनको भे नहीं होता कि यार कस्टम डिपार्टमेंट अपने को पकड़ लेगा तो अमणा अपना क्या होगा जी हां तो इन चीजों में आपको भी कहीं ने कहीं कोई लाला सगर देता है या बोलता है कि यह नकली पिस्टल है आप लेके चले जाओ तो रेशानी में पढ़ सकते हैं इसी गलती आपको कबूल कर लिया कि हम तुर्की से भी 12 लाक रुपे की पिस्टल लेके आये थे हम तसक्री पे पहले भी कर चुके हैं इसका मतलब 100% यह ओरिजिनल तसक्री हो सकती है तो इनके खिलाब में कड़ी कारवाई की जाएगी तो ऐसी चीजों से सावदा नहीं बढ़ते हैं सतरक र